नमस्कार स्वागत है आपका Campus News 2427 आज इस वीडियो में मैं अंकिता सिंग आपको सैनिक स्कूल के बारे में बताने जा रही है सैनिक स्कूल क्या है? सैनिक स्कूल मूरी रूप से देश की रक्षा सेवाओं में आयोग अधिकारी तयार करने के लिए बनाए गए स्कूल है यह आवाज से विद्याले होते हैं इनका संचालन रक्षा मंत्राले के अधिहीन सैनिक स्कूल सुसाइटी के द्वारा किया जाता है यह स्कूल अंग्रेजी माध्यम से सिक्षा प्रदान करते हैं तथा सिब्येसी पार्थकरम का अनुसारन करते हैं यह स्कूल, राश्टी डिफेंस अकाडमी और भार्टिय नौसेना अकाडमी के अधिकारी वर्ग के पदों के लिए विद्यार्थियों को तयार करते हैं सेना में अनुसाशन दक्षिता की बहुत अवशक्ता होती है इसके लिए ऐसे बच्चो को तयार करना होता है जो बच्चपन से ही अनुसाशित और बुद्धिमान हो इसके लिए कम आयू से ही बच्चो को शाररिक और मानसिक रूप से तयार करना होता है या देश के समाने स्कूलों में संभव इसलिए नहीं है क्योंकि वहाँ पर अच्छी और बेसिक इंफ्रस्रक्शर और कौलिफाइड कोच नहीं होते हैं जो ऐसी अभशक्ताओं को खूडा कर सके जो सेना में इस्तमाल की जाती है इसकी जरूरतों को ध्यान में रखते हुए सैनिक स्कूल की स्तापना भारत सरकार द्वारा अलग-अलग राज्य में करी गई है सैनिक स्कूल देश में सेना छेत्र में अपने भविश्य बनाने वाले विद्यार्थियों के लिए एक बहतरीर अफसर है जो कि आपको बच्पन से ही अनुशाशन और प्रवावीन बनने के महत्वपून भूमिका निभाता है सैनिक स्कूल में प्रवेश लेकर विद्यार्थी एंडिये और नेवी छेत्र में अपने आपको काफी हट तक तयार कर लेते हैं सैनिक स्कूल का एक विद्यार्थी को उसकी पूर्ण शम्ता को विक्सित करने के लिए महत्वपून योगदान देता है देश में अनेक राज्यो में सैनिक स्कूल है जिनकी वर्दमान कुल संख्या 33 बताई जाती है प्रतिवर्ष राष्ट्रिय परिक्षा एजेंसी त्वारा तक्षा 6 और तक्षा 9 में प्रवेश के लिए परिक्षा आयोजित किया जाता है इसके बाद मेडिकल टेस्ट हुआ करता है सैनिक स्कूल में प्रवेश लेने के बाद आपको हॉस्टिल अलाउट्मेंट होता है जिसमें रहकर विद्यार्थी अपना आधियायन करते हैं पढ़ाई के साथ साथ अन्य सैक्षनिक गति विद्यों में जिसमें खेल कूट संस्कृति कारिक्रम के साथ साथ बौधिक और रचनामत कारिक्रम शामिल हुआ करते हैं सैनिक स्कूल में प्रवेश लेने के लिए पूरे देश से आवेधन आते हैं जिसकी प्रवेश प्रक्रिया काफी कठिन होती है। सबसे योगिव विद्यार्थियों की ही चयन इन विद्यारों में हो पाता है। इसी तरह की और जानकारी के लिए जूड़े रहें Campus News 2427 के साथ।